हेलो गाइस, बारिश बहुत ही बढ़िया हो रही है। हर घर में पकोड़े तो बन ही रहे होंगे, लेकिन आज कुछ नए पकोड़े ट्राई करें जिसमें आप बची हुई रोटियां और पकोड़े खाने का मन हो तो रोटी बनाकर भी बना सकते हो। रोटी का लच्छा पकोड़ा। तो चलिए जल्द से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने सबसे पहले चार रोटियां ली है। सबसे पहले रोटियां को तेल में हल्के से रोस्ट करना है ताकि रोटी अभी हमारी सॉफ्ट है तो हमें रोटी को क्रिस्पी बनानी है। उसके लिए हमने यहाँ पर पैन लिया है, उसमें हम तेल ऐड कर लेंगे और तेल को गरम कर लेंगे और रोटी को इस तरह से ऐड कर लेंगे और रोटी को इस तरह से घुमा के पूरी रोटी को तेल से गार्निश कर लेंगे और पैन में तेल को फैला लेंगे। अच्छे से रोटी को कड़क कर लेंगे। आप देख सकते हो रोटी फूलने लगी है, मगर हमें क्रिस्पी करनी है तो घुमाते जाएंगे और पकाते जाएंगे। हमने रोटी को अच्छे से क्रिस्पी बना लिया है। आप देख सकते हो पहले से रोटी हो सख्त हो चुकी है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ठंडी होने के बाद ज़्यादा सख्त हो जाएगी। रोटी को हमने प्लेट में निकाल लिया है। आप देख सकते हो क्रिस्पी बन चुकी है। अब हम इस तरह से रोटी के टुकड़े कर लेंगे। रफली टुकड़े ही करने हैं हमें और बाउल में लेते जाएंगे टुकड़े को। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हो। हमने यहाँ पर सारी रोटी के टुकड़े कर लिए हैं। आप देख सकते हो टुकड़े को हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है, ऐसे ही चाहिए। अब हम इसमें क्रश किया हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। थोड़े प्याज के लच्छे ऐड करेंगे। प्याज हमने दो नंग लिया है। जितना प्याज ज़्यादा होगा उतना अच्छा टेस्ट आएगा। हरा धनिया ऐड कर लेंगे। आपको जो वेजिटेबल ऐड करना हो आप ऐड कर सकते हो, जो पसंद है आपको। अब हमें सूखे मसाले में ऐड करने हैं। तो यहाँ पर हल्दी पाउडर ली है एक चम्मच, एक चम्मच सूखी लाल मिर्च, साथ में हम धनिया जीरे का पाउडर एक और आधा चम्मच जितना, और टेस्ट के हिसाब से नमक लेना है। अब हमें यहाँ पर आधा चम्मच जितना गरम मसाला और हल्का सा खट्टा मीठा के लिए एक चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आप यहाँ पर आमचूर पाउडर की जगह नींबू भी ऐड कर सकते हो। थोड़ा क्रंची फ्लेवर के लिए सफ़ेद तिल ऐड कर लेंगे।
सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पर पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि प्याज ऐड किया है तो उसी से ही हल्का सा बाइंडिंग आना शुरू हो जाएगा। बाद में ज़रूरत लगे तो हम ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं, आप देख सकते हो कलर भी चेंज हो गया है, हल्का सा गीला भी हो गया है। अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए बेसन ऐड करेंगे। बेसन से हमारे पकोड़े क्रिस्पी बनेंगे। यहाँ पर हम दो चम्मच ऐड करेंगे। बाद में मिक्स करके पता चलेगा कि ज़रूरत है कि नहीं, उसके हिसाब से ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हाथों से ही मिक्स करना है और थोड़ा मसल के मिक्स करना है। यहाँ पर अभी भी जितना चाहे उतना बाइंडिंग आया नहीं है, तो ऊपर से वापस हम दो चम्मच जितना बेसन ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर रोटी हल्की सी सॉफ्ट भी हो चुकी है। हमें यहाँ पर बेसन का कोटिंग लाना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर बेसन का कोटिंग आ चुका है। अब हम हल्का सा बाइंडिंग के लिए पानी छिड़केंगे। पानी की ज़रूरत लग रही है। अच्छे से वापस पानी छिड़क के मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा गीला नहीं करना है क्योंकि पकोड़े जो बनेंगे वो लच्छे पकोड़े बन रहे हैं। आप देख सकते हो बाइंडिंग आना शुरू हो गया है। अच्छे से बाइंडिंग आ चुका है। इस तरह से हमें बाइंडिंग चाहिए पकोड़े का। ये रेडी हो गया हमारा बैटर। अब हम तेल गरम करने के लिए रख देंगे। तेल गरम हो गया है। बैटर को इस तरह से छोटा-छोटा पोर्शन में हम छोड़ते जाएंगे, तेल में रखते जाएंगे। यहाँ पर लच्छे पकोड़े बन रहे हैं तो सेब कुछ फाइनल नहीं होता, ऐसे ही रखते जाना है। पैन में जितने आए उतने रखते जाएंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसको फ्राई करना है। अभी हमें चलाना बिल्कुल भी नहीं है। बबल्स कम होने तक ऐसे ही रहने देना है। बबल्स कम हो चुके हैं। अब हम इसको थोड़ा चला लेंगे और सभी साइड से हम फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा ब्राउन होने तक। बबल्स भी कम हो गए हैं और अच्छे से फ्राई भी हो गए हैं। अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया pakoda बनकर रेडी हुआ है।
ये रेडी हो गया हमारा रोटी का लच्छा पकोड़ा, जो बारिश के मौसम में ज़रूर बनाइए, सबको पसंद आएगा और ज़्यादा ऑयली भी नहीं लगेगा और क्रिस्पी लगेगा। आप गर्मा गर्म मिर्च फ्राई करके मज़े ले सकते हो पकोड़े का। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।